हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? आज हम लोग पढ़ेंगे cooperation एंड coordination के बीच में डिफरेंस। और कई बार स्टूडेंट्स इस पे कंफ्यूज होते हैं, बहुत छोटा टॉपिक है, तो आइए इसको हम लोग एक एग्जांपल से समझेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं मिस्टर एक्स जो है ये एक ट्राउज़र स्टिच करवाते हैं और जब वो पहनते हैं तो उनको पता चलता है कि ये फोर इंचेस लॉन्गर है। नेक्स्ट मॉर्निंग जब वो अपने फैमिली मेम्बर्स जो कि चार मेम्बर्स होते हैं उनके साथ बैठ के ब्रेकफास्ट कर रहे होते हैं, तो वो कहते हैं कि उनका ट्राउज़र फोर इंचेस शॉर्ट कराना है और जब वो ऑफिस से लौटें तो वो चाहते हैं कि ये शॉर्ट हो जाए। आफ्टर this mister x जो है ऑफिस के लिए चले जाते हैं, सन जो है स्कूल चला जाता है, डॉटर जो उनकी होती है वो कॉलेज चली जाती हैं। तो after some time mister X जो है, मिसेस एक्स जो उनकी वाइफ होती हैं, उनको याद आता है and she took the trouser to the tailor. Tailor के पास ले जाती हैं और फोर इंचेस शॉर्ट करवा देती हैं और उसको ले जाके अलमीरा में रख देती हैं और एक सरप्राइज़ के तौर पर रखना चाहती हैं कि उनके हस्बैंड आएंगे तो वो पहनेंगे उसको। इसी तरह से जब उनका बेटा आता है तो स्कूल से, तो ही रिकॉल्ड हिमसेल्फ, उसका बेटा उनको याद आता है कि उनके फादर ने ऐसे कहा था और एज यूजुअल बिना किसी के बात किए, किसी मेंबर से बात नहीं करते और सोचते हैं कि ये अच्छा काम, भलाई का काम मैं कर दूं, and took the trouser to the tailor और टेलर के पास लेके जाते हैं ट्राउज़र और फिर वो एक्ट करते हैं जो आप खुद ही देख सकते हैं, ये काम करते हैं, ये जाके वहाँ पे देख सकते हैं आप।
हाँ भाईजान, हम सोच तो रहे थे।
मास्टर जी,
लड़के वालों की तरफ से।
पिताजी की पतलून एक बिलांग छोटी कर दो। हम्म, ये ले।
हाँ। बात करके देख लो। दस ले लियो। जी जी जी।
तो आपने यहाँ पे देखा कि उन्होंने क्या किया, उनके बेटे ने वही काम किया जो उनकी मदर ने किया था, ठीक है। और ये बात ऑब्वियस है कि किसी को ये बात बताते नहीं है, हम ये एज्यूम कर लेते हैं कि जो टेलर है वो डिफरेंट डिफरेंट रहे होंगे, ये तो ऑब्वियस सी बात। Then the daughter केम, वो आती हैं और as soon as she return she recalled the work assigned by her father, और वो जाती हैं और जाके वो भी यही काम करती हैं जो उनके भाई और मदर ने किया। इन द इवनिंग जब मिस्टर एक्स आते हैं ऑफिस से तो वो ट्राउज़र पहनते हैं और पाते हैं कि वो जो वो चाहते थे उसका आधा से आधा और ज़्यादा हो चुका है शॉर्ट। तो ऐसे में जो है प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है। All Mister X wife son and daughter love him dearly. आप देख सकते हो जो इन्होंने एक्टिविटी किया है, इससे साफ पता चल रहा है कि हर कोई उनसे बहुत लगाव में था और ड्यू टू that love वो उन्होंने उनके लिए ये काम किया। तो उनका पूरा अटैचमेंट है और उनको खुश रखने के लिए ऐसा उन्होंने किया। That is why all the three tried to fulfil the task assigned. Now this feeling of theirs is called cooperation. तो ध्यान देने वाली बात क्या है आज के टॉपिक में कि ये जो आपने देखा तीनों एग्जाम्पल्स जो हमने देखे, उसकी मदर ने जो किया, सन ने किया और डॉटर ने किया, वो क्यों किया? एक लगाव होने की वजह से। तो इसी को हम लोग क्या कहते हैं? cooperation कहते हैं। They want to cooperate with Mister X. This feeling does not arise because of the pressure. उनके फादर ने किसी इंडिविजुअल को दबाव दे के नहीं बोला था कि आपको कराना है, ये एक अफेक्शन था जिसके वजह से ये सबने फुलफिल किया। On the other hand this error shows the lack of coordination. लेकिन हम इसके दूसरे साइड में देखें एस्पेक्ट, तो यहाँ पे coordination की कमी थी। coordination की कमी क्यों थी? क्योंकि यहाँ पे किसी को एक डिसीजन, जब उनके फादर बता रहे थे ये बात, आप देख सकते हो कि at the time of breakfast decision had been taken as to whom would perform that job, तो who would perform that job, तो वहाँ पे ये प्रॉब्लम नहीं आती। अभी ये प्रॉब्लम आई क्यों? क्योंकि उसके फादर ने किसी को बताया ही नहीं कि आपको किसको काम करना है। अगर ऐसा उन्होंने कह दिया होता तो ये काम को अवॉइड किया जा सकता था और ये जो गलती हुई है इसको टॉलरेट किया जा सकता था। तो यही डिफरेंस है। cooperation जो अगर आप देखोगे तो cooperation में जो है फीलिंग होती है और cooperation जो है एक लव और अफेक्शन की वजह से किया जाता है, जबकि जो coordination होता है, coordination में आप देखोगे इसके अंदर एक फॉर्मल तरीका होता है और किसी को ड्यूटी असाइन की जाती है और दोनों में इंटरचेंज होता है, यानी कि दोनों इंटरडिपेंडेंट होते हैं। coordination को पूरा करने के लिए इंटरडिपेंडेंसी होनी चाहिए। तो अभी हम इसको और अच्छे से समझते हैं कि डिफरेंस करके दोनों के बीच में क्या-क्या डिफरेंस है। तो आइए देखिए यहाँ पे, इसमें देख सकते हैं आप coordination और cooperation के बीच में हम डिफरेंस पढ़ने जा रहे हैं। सबसे पहले आप देखिए मीनिंग। coordination ये हम पहले भी पढ़ चुके हैं कि it refers to bringing together the activity of the organisation. आपको याद होगा, आपने पढ़ा हुआ है कि ये सिंक्रोनाइज कर देता है एक्टिविटीज़ को, तो ये दोनों को एक साथ लेके आता है। और cooperation में क्या डिफरेंस है, मीनिंग क्या है? Cooperation refers to voluntary effort of individual to work together and help each other. ये एक वॉलंटरी एफर्ट है, इसमें किसी को काम दिया नहीं जाता है, ये ऑटोमेटिकली एक अफेक्शन के थ्रू होता है। और मैं चाहूँगा कि ये डिफरेंस आप जब तक ज़रूरत ना पड़े ना लिखें, क्योंकि meaning is not a difference I believe. तो Nature में देख सकते हैं, Nature क्या है, बहुत ही सिंपल, ये जो है एक कॉन्शियस और डेलिबरेट एक्शन है। कॉन्शियस का मतलब होता है noticeable, if you you are coordinating it will be noticed, ठीक है। और डेलिबरेट अगर आप देखो तो डेलिब्रेशन का मतलब, डेलिबरेट का मतलब होता है कोई पर्पस से किया गया काम, प्लान्ड वे में किया गया काम। तो अगर आप देखोगे तो coordination कॉन्शियस भी होता है जिसमें नोटिसेबल होता है, और डेलिबरेट एक्शन भी होता है because we have to plan it, okay, and done for some purpose.
But when it comes to cooperation it is an voluntary effort of the employees. ये एम्प्लॉय का वॉलंटरी एफर्ट है, ये कोई डेलिबरेट एक्शन नहीं है। और दूसरी बात ये है कि इसमें सबसे अच्छी चीज़ क्या है ध्यान रखना हमें कि ये एक अफेक्शन के थ्रू होता है और इसमें किसी को ड्यूटी नहीं दी गई है कि आपको ये करना है, लेकिन डेलिबरेट के अंदर ड्यूटी दी जाती है, उसको असाइन किया जाता है। नेक्स्ट आ जाता है इंटरडिपेंडेंस। देखिए coordination जो है इंटरडिपेंडेंट है और बिना इसके, बिना cooperation के ये कंप्लीट नहीं हो सकता, इनकम्प्लीट रह जाएगा। लेकिन जब हम cooperation की बात करें तो ये डिपेंडेंट होता है अपॉन coordination. अगर coordination नहीं होगा तो cooperation you किसी काम का नहीं रहेगा, मीनिंगफुल हो जाए, मीनिंगलेस हो जाएगा जिसको हम कहेंगे। जैसे आपने एग्जाम्पल में भी देखा, उनके जो मदर थी और जो सन और डॉटर ने बहुत अच्छे अफेक्शन में काम किया, कोऑपरेट किया, लेकिन लास्ट में रिजल्ट रहा क्या? रिजल्ट तो ये रहा कि वो जो वो उसके फादर चाहते थे वो काम हुआ ही नहीं, उल्टा पहले पहन भी सकते थे फोल्ड करके, अब तो वो उस लायक भी नहीं रहे, तो अब तो यहाँ पे प्रॉब्लम क्रिएट हो गई, तो वो मीनिंगलेस हो जाता है। नेक्स्ट आ जाता है रिलेशंस। अगर आप देखो coordination जो है इसके अंदर फॉर्मल और इनफॉर्मल दोनों रिलेशन होते हैं। अब आप कहेंगे फॉर्मल रिलेशन क्या है? फॉर्मल रिलेशन होता है जिसके अंदर रूल्स रेगुलेशंस को फॉलो किया जाता है और जिसके लिए अथॉरिटी रखी जाती है और जॉब असाइन किया जाता है। जैसे स्कूल जो है हमारा फॉर्मल रिलेशन होता है, वहाँ आप देखोगे टीचर्स के साथ और स्टूडेंट्स के साथ एक फॉर्मल रिलेशन होता है, हमारे बीच और आपके बीच एक फॉर्मल रिलेशन रहता है। और इनफॉर्मल होता है जिसके अंदर हम उसको फ्रेंड की तरह ट्रीट करते हैं। तो अगर आप देखोगे ऑर्गेनाइजेशन में कोई मैनेजर होगा तो फॉर्मल वे में उसका एम्प्लॉय उससे बात करेगा, उसके ऑफिस में बहुत अच्छे वे में बात करेगा और उसको उसके काम को मना नहीं कर पाएगा। लेकिन अगर फ्रेंड सर्कल में देखें, अगर वो घर पे अगर फ्रेंड है तो ऑफिस से बाहर जाने के बाद वो कोई काम बोलेगा तो मना भी कर सकता है दोस्ती के नाते कि भाई मेरे बस की नहीं है, मैं नहीं करूँगा ये काम और मेरा मन नहीं कर रहा आज। लेकिन ऑफिस में क्या वो बोल सकता है? नहीं। तो यही है coordination जो है फॉर्मल और इनफॉर्मल दोनों रिलेशन के थ्रू होता है। और cooperation में अगर आप देखो तो इसके अंदर सिर्फ इनफॉर्मल रिलेशन माना जाता है। जैसे आप देख सकते हो फादर ने जब काम बोला तो सन, डॉटर और जो उनकी वाइफ थी ये इनफॉर्मल है। अगर इनसे गलती हो भी गई तो इसके लिए रेस्पॉन्सिबल वो भले ही डांटेंगे बोलेंगे, लेकिन इसको जॉब से निकालने वाली सिचुएशन इस तरह की क्रिएट नहीं होगी। फिर आ जाता है स्कोप। अगर आप देखो इसमें स्कोप क्या है, कह रहा है कि cooperation जो है वाइडर स्कोप के साथ माना जाता है, इसका जो स्कोप है काफ़ी वाइडर है, इसका स्कोप बहुत ज़्यादा माना जाता है। और अगर हम cooperation की बात करें तो इसमें नैरो स्कोप होता है, क्योंकि इसमें सिर्फ इनफॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन होती है, जबकि coordination के अंदर फॉर्मल इनफॉर्मल दोनों से काम कराया जा सकता है। और इन अगर आप देखो इंटरडिपेंडेंट होता है और इसके अंदर नोटिसेबल होता है, तो इसीलिए इसे हम वाइडर टर्म कहते हैं। और रिक्वायरमेंट पे आ जाते हैं हम लास्ट वाले पे। आप देखिए रिक्वायरमेंट में कह रहा है कि coordination जो है ये एक एसेंशियल अचीवमेंट है ऑर्गेनाइजेशनल गोल्स का, where a group of people work together. तो यहाँ पे ग्रुप ऑफ पीपल काम करते हैं। और cooperation में देखो वॉलेंटरी Nature है और जब पीपल डिज़ायर करते हैं, लोगों के मन में इच्छा होती है तभी इस काम को करते हैं, लेकिन coordination में डिज़ायर नहीं चलता है। coordination में कमांड चलती है, जब जिसने ऑर्डर किया होगा उसकी बात मानी जाएगी। ठीक है, अब हम इसमें एक क्वेश्चन आपके लिए मैं दे रहा हूँ कि आपको ये बताना है कि आपके साथ कभी इस तरह की सिचुएशन हुई है क्या जिसमें आपने कोऑपरेट करने की कोशिश की हो और वो यूजलेस हो जाए या फिर मीनिंगलेस हो जाए, और यहाँ पे आपने कई बार नोटिस किया होगा कि ऐसे इंस्टांसेस आपके साथ हुए हैं। तो मैं चाहूँगा कि आप कमेंट करें और अगर आपको डिज़ायरेबल लगता है तो आप ऐसा सिचुएशन लिख सकते हैं जिसमें आप अपने पेरेंट्स की बहुत अच्छे से हेल्प करना चाहते थे और वाइस वर्सा वो एकदम उलट पुलट हो गया और सब कुछ सत्यानाश हो गया। तो आपको जहाँ पे लग रहा है कि वो उस सिचुएशन में कोऑर्डिनेट नहीं कर पाए आप अच्छे से, सिर्फ cooperation ही रह गया। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और कभी भी ये आता है तो इस एग्जाम्पल के थ्रू आपको रिकॉल कर सकते हो। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा, जिससे कि आने वाली जो नेक्स्ट चैप्टर की मैं वीडियो बनाऊंगा वो टॉपिक्स आप उसको एक बार ओवरलुक कर सकें। Thank you.